होली को लेकर बाजार में हरबल गुलाल की दिमांड बढ़ने लगी है 36 गड़ में इसे स्वोसायता समू की महलाएं फूल पत्तियों से तैयार कर रही है जांजगीर चापा जिले में भी हरबल गुलाल से स्वोसायता समू की अच्छी आमदनी हो रही है गाउं गाउं के हाट बाजार के साथ ही समू की महिलाइं से दूसरे जिले में भी बेच रही है बलौदा ग्राम पंचायत के रानी दुर्गावती सुषायता समू की महिलाओं ने बताया कि फूलों पत्तियों को सुखा कर इसे तैयार किया जाता है हरा गुलाल पालक तो लाल गुलाल चुकंदर जैसे फलफूल से तयार किया जाता है इसे त्वचा को किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुचता और कच्चा हर्दी से पिला रंग बनता है और चुकंदर से लाल करके रंगुली बनता है और हरा से पालक भाजी बनाते हैं यहाँ पे समुआ लेदिदी लोग हरवल गुलाल का निर्वान करते हैं जैसे पालक भाजी है उसे हरकलर का गुलाल और हल्दी है कच्चा हल्दी से पिला कलर के गुलाल चुकंदर है उसे लाल कलर का गुलाल इस तरह हाँ फागुन ते भार में हरवल गुलाल का निर्मान करते हैं पहले हम नहां घर के काम में ही उल्जे रहां बरतन, खाना, पीना, परिवार, लेकिन जैसे समू बनाए हैं, सब महिलापन थोड़ा-थोड़ा समय निकालके, एक काम मन लगा थान, जैसे हरबल, अभी होली आ है, तो होली में हमने हरबल गुलाल बना थान, हरबल गुलाल जो कि हमार सरीर के लिए बहुत अच्छा है, है न समू कि महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए कलेक्टर आखाश छिकारा ने भी लोगों से स्वोस आइथा समू से तयार गुलालो को ही खरीदने की अपील की है, वहीं जुला पंचयत मुखे कारिपालन अधिकारी गोकुल कुमार राव्टे ने भी महिला समूहों का मनोबल बढ़ाने की अपील की जांजगीर चापा जुले में समूह की ओर से गुलाल के साथी सुगंधित अगर्बत्ती फिनाईल एवं मसाले भी वाजब दाम पर उपलब्ध कर आय जा रहे हैं विकास विस्तार अधिकारी प्रियंका दिवांगन ने बताया कि बीहान के माध्यम से समूह की महिलाओं को प्रोच साहित किया जा रहा है